हेलो दोस्तों, क्या कभी आपने सोचा है कि हम Makar Sankranti में पतंग क्यों उड़ाते हैं? या कभी आपने ऐसे इंसान को देखा है जिसमें मधुमक्खी हनी से भी ज्यादा चिपकती हो? और क्या आप भी star wars के फैन हो? तो देखो इस आदमी ने लाइट सेबर सच में बनाई है। और जरा इस साधु को देखो, इनके हाथ ऐसे क्यों दिख रहे हैं? अगर जानना है ऐसे facts के बारे में तो बने रहे वीडियो के लास्ट तक। फैक्ट नंबर फिफ्टीन, नए साल के आने के बाद खुशियां फिर से आ जाती है और ऐसे में जो सबसे पहला त्योहार आता है वो है Makar Sankranti का, और इसमें हम पतंग उड़ाते हैं और एंजॉय करते हैं। पर बचपन में आपने ये जरूर सोचा होगा कि हम पतंग क्यों उड़ाते हैं, तो आज मैं आपको दूंगा उसका जवाब। पतंग उड़ाने के पीछे जो धार्मिक रीजन है वो ये है कि जिस दिन हम काइट उड़ाते हैं उस दिन से दिन बड़े होते हैं और रात छोटी हो जाती है। और पतंग उड़ा के फार्मर सूरज भगवान को खुश करते हैं और ऐसे ही ये आने वाले साल में अच्छी फसल के लिए प्रार्थना करते हैं। और ऐसे कई और भी वैल्यूज हैं, जैसे सुबह जल्दी उठ के पतंग उड़ाने से सूरज से हमें विटामिन सी मिलता है और ये फेस्टिवल हम सब में खुशी लाता है। फैक्ट नंबर फोर्टीन, अगर मधुमक्खी हमारे थोड़े से भी पास आए तो हम डर जाते हैं क्योंकि उनका डंक ही इतना खतरनाक होता है। अगर मैं आपसे कहूं कि एक ऐसा भी इंसान है जिसकी मधुमक्खी से दोस्ती है तो आप शायद नहीं मानोगे। तो आप अपनी आंखों से देख लीजिए नेचर एमएस को। जी हाँ, ये इनका नाम है नेचर एमएस। और सात साल की उम्र से ही इनकी और मधुमक्खी की दोस्ती है और ये दोस्ती कराई है इनके पापा ने, जो कि एक अवार्ड विनिंग एपिकल्चरिस्ट है। और ये आज अपने सर पे मधुमक्खी लेके घूम सकते हैं और ये ऐसा करते हैं क्वीन बी की हेल्प से। ये क्वीन बी को बॉक्स में पैक करके अपने सर पे बांध लेते हैं और फिर जहाँ क्वीन बी वहां दूसरी हनी बीज। फैक्ट नंबर थर्टीन, अगर मैं आपसे पूछूं कि आपको क्या लगता है कि सात साल का बच्चा कितना स्मार्ट हो सकता है, सोचिए सोचिए, पूरी कोशिश कीजिए, पर ये आपकी सोच से ज्यादा स्मार्ट है। जरा इनसे मिलिए। ये उड़ीसा के रहने वाले venkat raman pattnaik, जिसने माइक्रोसॉफ्ट टेक्नोलॉजी एसोसिएट एग्जाम को क्लियर किया है और ये Java, JavaScript, Python, H T M L, C S S, यहाँ तक कि सीक्वल डाटाबेस में भी कोड कर सकता है। और अब ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में भी सीखने वाला है। आपको वो चिंटू याद है? अरे वही व्हाइट हैट जूनियर वाला, ये उसका रियल लाइफ वर्जन है। फैक्ट नंबर ट्वेल्व, अगर आप कोई भी चीज में रिजेक्ट होते हो तो आपको कभी भी किसी चीज में हार नहीं माननी चाहिए और आपको उसी पे कंटिन्यूस मेहनत करती रहनी चाहिए। और उसका एग्जाम्पल है ब्रायन एक्टन, जो कि फेसबुक से रिजेक्ट हुए थे और उसके बाद उन्होंने खुद का कंपनी खोला और वो भी बहुत सक्सेस हुआ। और अपनी कंपनी खोलने के चार साल बाद ही फेसबुक ने उनकी कंपनी 19 मिलियन डॉलर में खरीदी और उस कंपनी या कहूँ ऐप का नाम है व्हाट्सएप, जो कि हर कोई चलाता है और ये अभी भी व्हाट्सएप के सीईओ है। फैक्ट नंबर इलेवन, दोस्तों क्रोकोडाइल तो हमेशा से डेडली और खतरनाक जानवर में से रहे हैं, पर जरा इस खूबसूरत क्रोकोडाइल को देखो। ये है एल्बिनो क्रोकोडाइल। एल्बिनो का मतलब ही होता है व्हाइट कलर। ये क्रोकोडाइल बहुत ज्यादा रेयर होता है और बहुत ज्यादा खूबसूरत भी, और इनके आंखों का कलर पिंक होता है और ये पाए जाते हैं ऑस्ट्रेलिया में। पर बस आप इसकी खूबसूरती पे मत जाना, क्योंकि आखिर ये है तो क्रोकोडाइल ही। Fact number ten, Star Wars अब तक की सबसे बड़ी और कमाल की आउटर स्पेस मूवी में से एक है, क्योंकि इसके अंदर के वेपन्स, साइंस और विजुअल्स हैं ही इतने कमाल के। और हाँ, बेबी योडा भी। पर सबसे कमाल की चीज है लाइट सेवर, जिसे कई लोगों ने बनाने की कोशिश की है, पर जेम्स नाम की ये इंसान जो कि ओनर है 10 मिलियन सब्सक्राइबर वाले चैनल हैक्समिथ्स के। उन्होंने वर्ल्ड का सबसे पहला लाइट सेबर बना लिया है और इसके पांच डिफरेंट कलर भी है और ये इतना ज्यादा गर्म होता है कि मेटल को कुछ ही मिनट्स में काट के रख देगा। कमाल का है ना। फैक्ट नंबर नाइन, एक ऐसा आदमी जिसने सूटकेस को लात मारी और जिंदगी ने उसे ही लात मार दी और कहा निकल वाली फुर्सत में। जैक डैनियल, ये जो आदमी है ये है वो महान शख्स जिसने विस्की का इन्वेंशन किया था और वही विस्की पी के इतना ओवरलोड हो गया कि इसने चलते चलते एक सूटकेस को लात मारी और उनका अंगूठा कट गया और उसी कटे हुए अंगूठे की वजह से इसको ब्लड पॉइजनिंग हो गई और फिर इनको इस दुनिया को टाटा बाय बाय बोलना पड़ा।
Bye bye, tata, good bye.
Fact number eight, हर कंट्री की और हर एक रिलीजन की कास्ट के अपने अपने खुद के रूल्स होते हैं, कस्टम्स होते हैं और कल्चर्स होते हैं। और ऐसे ही जापान में एक कस्टम है जिसकी वजह से एक पूरी जापानीज फैमिली एक ही बाथिंग वाटर में नहाते हैं और मानते हैं कि ऐसे उनके बीच बॉन्डिंग अच्छी होती है और लोग एक दूसरे को समझ सकते हैं। हाँ, थोड़ा अजीब है, पर आपको क्या लगता है ऐसे नहाने से कुछ होता है या नहीं होता? आपकी राय हमें नीचे कमेंट में जरूर बताना। फैक्ट नंबर सेवन, इसे देखो, आपको यही लग रहा होगा कि ये एक डियर का बच्चा है। क्यों, मैंने सही कहा ना? दरअसल नहीं, मैं आपको बता दूं ये एक फुल ग्रोन एडल्ट डियर है। ये दुनिया की सबसे छोटे डियर में से एक है। इनका नाम है पुडू डियर और ये डियर बहुत ज्यादा क्यूट होने के साथ साथ बहुत ज्यादा खेलकूद करने वाले में से एक है। और ये डियर बैम्बू ट्रीज के जंगलों के बीच में रहते हैं ताकि कोई जानवर इन पे हमला ना कर दे। तो सबसे छोटे डियर की बात हो गई, अब एक सबसे बड़ी कैट की भी बात कर लेते हैं। Fact number six, Norwegian cat. The cat सबसे बड़ी डोमेस्टिक कैट की स्पीसीज है। ये नॉर्मल कैट से काफी बड़ी होती है साइज और वेट दोनों में। इनका वजन पांच से आठ केजी जितना होता है। और ये फोटो देखो, इसमें कंपैरिजन है नॉर्मल वर्सेस नॉर्वेजियन कैट में, दोनों में कितना फर्क है। फैक्ट नंबर फाइव, इस फैक्ट को सुनने के बाद आपको हम पे भरोसा नहीं होगा। ये जो साधु दिख रहे हैं आपको, इन्होंने पिछले 45 सालों से अपना ये जो हाथ है ये नीचे नहीं रखा। ये काफी शॉकिंग है और कोई भी विश्वास नहीं करेगा, पर ये सच है। इन्होंने ये भगवान शिव को ट्रिब्यूट करने के लिए किया है। जरा देखो ये हाथ की उंगलियों का क्या हालत हो गया है हाथ बैंड रखने की वजह से, पर फिर भी इन्होंने ये कमाल का काम कर दिखाया है। अब जो भी बोलो, ये है हमारे इंडिया की स्ट्रेंथ। इनके डिटर्मिनेशन के लिए सैल्यूट है इनको। फैक्ट नंबर फोर, हमने आपको पहले एक bee man के बारे में बताया जो क्वीन बीस की मदद से बीस को अपने ऊपर बैठाता है, पर यही नहीं, बीस काफी ज्यादा कोऑर्डिनेट वे में काम करती है और जैसे ही उनको खतरा महसूस होता है तो वो अपनी क्वीन को प्रोटेक्ट करने के लिए ये वेव्स क्रिएट करती है और ये काफी सिंक्रोनाइज्ड होती है। अगर यकीन नहीं होता तो खुद ही देख लीजिए। देखिए कैसे ये बीज एक शॉक वेव्स की जैसे मूव करती है और ऐसा लगता है जैसे ये एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पल्स हो। फैक्ट नंबर थ्री, रैट्स जो कि काफी इरिटेटिंग होते हैं और एक बार घर में घुस जाए तो उनको बाहर निकालना जैसे अर्थ में से सारा पानी निकालना जैसा होता है। पर एक तरफ है ये बेवकूफ चूहे और दूसरी तरफ है मगावा, जिसने आज तक हजारों लोगों की जान बचाई है। और कैसे? ये दरअसल आसानी से बारूद से भरी सुरंगों को खोज लेता है और विस्फोटक सुरंगों को भी, जो कुछ टेररिस्ट ने धमाका करने के लिए लगाई होती है। और इस चूहे ने आज तक अंठावन ऐसे सुरंगों को ढूंढा है और लोगों की जान बचाई है। और इसके 50 सुरंग पूरी होने पे इन लोगों ने उसे एक मेडल भी दिया था और ये दुनिया का सबसे पहला चूहा बन गया है मेडल जीतने वाला। इंडिया के चूहों, कुछ सीखो इससे। चूहों की दुनिया में ये शर्मा जी का बेटा है। फैक्ट नंबर टू, पहले मूवीज बनाना काफी मुश्किल था क्योंकि तभी विजुअल इफेक्ट्स नहीं थे और सारी चीजें बना के शूट करनी पड़ती थी। और इसलिए अब जरा ये वीडियो देखो, इसमें ये एक्टर ट्रेन के सामने से जा रहा है और एक्चुअली ये रियल ट्रेन है, पर ट्विस्ट ये है कि ये फिल्म रिवर्स में शूट की गई है, यानी ट्रेन उल्टी जा रही है और ये आदमी राइट टू लेफ्ट नहीं बल्कि लेफ्ट टू राइट जा रहा है। और ये इसलिए किया गया था ताकि इन एक्टर पे कोई भी खतरा ना आए। कमाल है, कितनी आसानी से लोगों को बेवकूफ बना दिया जाता था उस टाइम पे। फैक्ट नंबर वन, चलिए मैं आपको अभी एक अच्छी से एक एक्सरसाइज के बारे में बताता हूँ। क्या आपको प्रॉब्लम है बाल गिरने की और क्या वो बाल फिर से नहीं बढ़ते, तो आपको ये एक्सरसाइज करनी चाहिए। इसका नाम है बालायम, जिसमें नेल्स को रब करना होता है और ये एक्सरसाइज आपके बाल की ग्रोथ रेट बढ़ाता है और ये आपके बाल को ग्रे होने से भी रोकता है। इसे रोज 10 से 15 मिनट तक करना चाहिए और ये करने पे आपकी बॉडी के एक हार्मोन्स रिलीज करती है जिसका नाम है एस्ट्रोजन, जो कि हेयर ग्रोथ के लिए रिलेटेड है। तो दोस्तों कैसा लगा आज का फैक्ट? अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।